हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanmay Prakash और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Sarkari Job News। ये 10 मई 2020 के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स क्वेश्चंस हैं। इसका PDF अवेलेबल है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, या आप इसे वीडियो खत्म होने से ठीक पहले मेरे बगल में जो डाउनलोड का लिंक आएगा वहां से ले सकते हैं। बहुत सारे क्वेश्चन हैं। पहला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, हॉट टॉपिक है। लद्दाख में चीन और भारत के सैनिक किस जगह से पीछे हटे, किन जगहों से? देखिए, तीन जगहों पर विवाद था, वहां तनाव चल रहा था, स्टैंड ऑफ था। इसका आंसर होगा डी, यानी गलवान घाटी और हॉट स्प्रिंग गोगरा। ओके, हालांकि पेंगोंग त्सो लेक जो है झील है, वहां पर इंडियन और चाइनीज सोल्जर्स के बीच में अभी भी टेंशन चल रहा है, स्टैंड ऑफ है वहां पर। तो देखिए, जब मैं वीडियो बना रहा था तब तक इंडियन और चाइनीज उसकी तरफ से दोनों गवर्नमेंट की ओर से ऑफिशियल बयान नहीं आया। हालांकि द हिंदू सहित तमाम न्यूज़पेपर्स ने डिफेंस सोर्सेज के हवाले से ये सब लिखा है। तो 9 जून को, यानी कल ही दोपहर को 9 जून को चीनी सैनिक जो है गलवान घाटी और हॉट स्प्रिंग गोगरा से करीब 2 से 3 किलोमीटर पीछे हट गए और जो खबरें हैं उसके अनुसार इंडियन सोल्जर्स भी पीछे हटे। तो दोनों जगहों से ये चीन की पीपुल्स लिबरेशन आर्मी ने टेंट हटा लिए हैं और कुछ सैनिकों को वाहनों को वापस ले गए हैं। वो एक महीने से ज़्यादा समय से ये बॉर्डर पे टेंशन चल रहा है। बॉर्डर मतलब कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे। तो पहले मैंने आपको बताया था कि पिछले दिनों फौज के बीच में, दोनों फौज के बीच में लेफ्टिनेंट जनरल के स्तर पर, लेवल पर बातचीत हुई और उसी में ये सकारात्मक जो चीज़ें निकली थी। तो अभी मिलिट्री टॉक आगे चलती रहेगी, करीब 10 दिनों तक बातचीत होगी। हालांकि पेंगोंग त्सो लेक जो है उस पर तनाव बरकरार है। पेंगोंग त्सो लेक आप देख रहे हो, वहाँ पर क्या है कि झील के किनारे पहाड़ियों की श्रृंखला है, मतलब सीरीज है। एक और डेवलपमेंट हुआ है, वो मैं आपको बता दूं कि LAC के पास पास आर्मी का जो बिल्डअप है वो इंडिया की ओर से ये मैसेज दिया गया एक तरह से कि वहाँ पर बिल्डअप होता रहेगा। बिल्डअप का मतलब कि फौजी साजो सामान जुटाने का काम। दरअसल चाइना जो है वो अक्साई चीन में, यानी LAC के उस पार, वहाँ पर फौजी मूवमेंट काफ़ी तेज़ी से कर रहा है, वहाँ साजो सामान ला रहा है, यहाँ तक कि मिलिट्री जो एयरक्राफ्ट फाइटर जेट प्लेन से वहाँ भी तैनात किया गया है। तो इधर इंडिया भी अपना मिलिट्री जमावड़ा कम नहीं करेगा, बल्कि लगातार बढ़ाए रखेगा और अस्थायी रूप से ऐसा करने के लिए तैयारी कर दी गई है। इंडिया ने एक और बात कही है कि वो बॉर्डर एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम जो है वो बंद नहीं करेगा, सड़कों का निर्माण जारी रहेगा। तो एक इंपॉर्टेंट बात थी इस टॉपिक पे अब तक का टोटल अपडेट। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है दुनिया में जो हो रहा है उसको समझने के लिए। अमेरिका में रंग भेद के खिलाफ कौन सा अभियान चल रहा है जो यूरोप समेत दुनिया के कई देशों में फैल चुका है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, खासतौर पे यूपीएससी के एग्जामिनेशन की जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए, और बाकी जो एग्जामिनेशन हो रहा है जैसे रेलवे के, एसएससी के, उन सब के लिए भी ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है।
यूपीएससी वालों को तो डिटेल में जानना चाहिए। इसका आंसर होगा Black Lives Matter. हिंदी में कहेंगे इसे अश्वेतों की जिंदगी मायने रखती है। ओके, तो अमेरिका में Black Lives Matter जो है वो मूवमेंट चल रहा है बहुत बड़े पैमाने पर, और अभियान चल रहा है, पूरा प्रदर्शन चल रहा है, और इसके दुनिया के बहुत सारे देशों में असर हो रहा है। खासतौर पर यूरोप में जो पब्लिक जो है वो रेसिज्म यानी रंग भेद के खिलाफ एकजुट हुई है। ब्रिटेन, फ्रांस, कनाडा, जर्मनी सहित कई देशों में ये प्रदर्शन हो रहे हैं, चल रहे हैं, पीसफुल वहाँ हो रहे हैं। हालांकि अमेरिका में तो हिंसक हो गया था। यहाँ तक कि कनाडा में Black Lives Matter प्रदर्शन के दौरान वहाँ के प्राइम मिनिस्टर जो हैं जस्टिन ट्रूडो, उन्होंने भी हिस्सा लिया। और अभी 5 जून को उन्होंने घुटने पर लोगों के साथ बैठ गए, मतलब तमाम लोग घुटने पर बैठे थे, वो भी घुटने पर बैठ गए और कहा कि रेसिज्म जो है वो यानी जो रंग भेद है वो बहुत गलत है और इसको ख़त्म करना चाहिए। ओके, जर्मनी की चांसलर एंजेला मर्केल ने भी, मेरे बगल में आप देख रहे हो न्यूज़ रिपोर्ट, उन्होंने भी ये कहा है कि रंग भेद जो है वो ठीक नहीं है और उन्होंने स्वीकार किया है कि रेसिज्म जो है यानी रंग भेद सिर्फ अमेरिका में ही नहीं है बल्कि जर्मनी में भी है और वहाँ से भी ये ख़त्म होना चाहिए, लोगों के दिमाग से रंग भेद की जो भावना है, जो गलत भावना है उसके खिलाफ। और फ्रांस की सरकार ने पुलिस की बर्बरता को कम करने के लिए जो गला दबाने या पकड़ने पर बैन लगा दिया कि पुलिस गला नहीं पकड़ सकती है, बैन उसको नहीं कर सकती है। ओके, दरअसल जो जॉर्ज फ्लॉयड की जो हत्या हुई थी पुलिस ब्रुटैलिटी में अमेरिका में, क्योंकि जॉर्ज फ्लॉयड जो अश्वेत थे उनके गले पर, नेक पर घुटना रख दिया था पुलिसकर्मी ने, उसकी वजह से मौत हुई थी। एक तरह से इसको हत्या कहा जा रहा है पुलिस के द्वारा। और आपको बता दूं, थोड़ा डिटेल जानना ज़रूरी है आपके लिए कि अमेरिका में एक स्ट्रीट का नाम पड़ गया है Black Lives Matter street. USA यानी अमेरिका की जो कैपिटल है वाशिंगटन डीसी, तो वहाँ पर व्हाइट हाउस को जाने वाली जो सड़क है उसका नाम ही रख दिया गया है Black Lives Matter स्ट्रीट। वहाँ के मेयर ने ये नाम रखा और ऑफिशियल रूप से वहाँ पर उस पर रोड पर ही लिखवा दिया गया है। आप मेरे बगल में पिक्चर देख रहे हो। हालांकि अमेरिकी प्रेसिडेंट जो है डोनाल्ड ट्रंप, वो लगातार प्रदर्शनकारियों को और इस मूवमेंट को आतंकवादी और अराजक कह रहे हैं। ट्रंप ने तो मिलिट्री को प्रदर्शनकारियों के खिलाफ उतार दिया था, सेना उतार दी थी, लेकिन उन्हीं के जो डिफेंस सेक्रेटरी हैं, जिनको रक्षा मंत्री भी कह सकते हैं आप, तो खुले तौर पर विरोध किया था और बाद में रक्षा मंत्री ने यानी डिफेंस सेक्रेटरी ने सेना भेजने से भी इनकार कर दिया था प्रदर्शनकारियों के खिलाफ। तो अब ताज़ा अपडेट ये है कि ट्रंप जो है वो अपने रक्षा मंत्री को हटाना चाह रहे हैं। मेरे बगल में आप न्यूज़ रिपोर्ट क्लिपिंग देख रहे हो, ओके, डिफेंस सेक्रेटरी को। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। रंग भेद के खिलाफ ब्लैक लिव्स मूवमेंट के असर की वजह से किस देश में लोगों ने 17वीं शताब्दी के दास व्यापारी यानी Slave trader एडवर्ड कॉर्स्टन की मूर्ति को उखाड़ कर नदी में फेंक दिया? बहुत बड़ी घटना है।
आंसर होगा यूनाइटेड किंगडम। देखिए इस खबर को दुनिया भर के न्यूज़पेपर्स ने कवर किया है। इंडिया में भी द हिंदू ने इसको कवर किया, पब्लिश किया, हिंदू सहित बहुत सारे न्यूज़पेपर ने पब्लिश किया। तो अमेरिका में जॉर्ज फ्लॉयड की जो हत्या हुई थी पुलिस ब्रुटैलिटी में, उसके बाद से मैंने आपको बताया कि लगातार पूरी दुनिया में एक तरह से रंग भेद के खिलाफ, रेसिज्म के खिलाफ अभियान चला चल रहे हैं अलग अलग देशों में। तो 8 जून को करीब दस हज़ार से ज़्यादा लोगों की भीड़ ने इंग्लैंड में जो है वो एडवर्ड कोलेस्टन की जो मूर्ति थी उसको पहले रस्सियों से बांधा, खींच के गिराया, फिर खींच के ले गया नदी में उसको फेंक दिया। ओके, ये जो घटना है वो ब्रिस्टल शहर में हुई है, ओके, इंग्लैंड के। अच्छा, दास कारोबार क्या था मैं आपको बता दूं, पता होगा आप लोगों को। देखिए रंग भेद को लेकर ब्रिटेन का बहुत काला इतिहास रहा है, ब्लैक हिस्ट्री रहा है उसका। सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी में ब्रिटेन जो है वो कारोबारियों को लाइसेंस देता था एक तरह से मैन हंटिंग का, मतलब वहाँ अफ्रीका में जाके पकड़ के लेकर और अमेरिका में और यूरोपीय देश में बेचने का। तो एडवर्ड कोलेस्टन जो है, जिनकी मूर्ति जो है तोड़ के नदी में फेंकी गई है, वो रॉयल अफ्रीकन कंपनी के सदस्य थे। ओके, जिसने ये आरोप है जिस पर कि अस्सी हजार मैन वुमेन चाइल्ड को अफ्रीका से पकड़कर बांध कर ले गया और अमेरिका में बेच दिया उसको, और इसको अमेरिका में दास के तौर पर बेचा गया था, दास प्रथा स्लेव के तौर पर। ओके, और बाद में उसने अपनी संपत्ति का बहुत बड़ा हिस्सा दान कर दिया था इसने, एडवर्ड ने, कोल्स्टन ने। ओके, तो उसकी मृत्यु हुई थी सत्रह सौ इक्कीस में। उसके बाद वो ब्रिटेन में प्रतिष्ठित व्यक्ति माना जाता था। उसकी मूर्ति लगी थी जिसको नदी में फेंक दिया पब्लिक ने, मतलब उसमें ज़्यादातर लोग जो थे वो वाइट थे, जो कि रेसिज्म के खिलाफ एक तरह से शामिल हुए थे। एक और इम्पॉर्टेंट बात बता दूं आपको कि लंदन के मेयर के आदेश पर Slave trader जो वही सत्रहवीं शताब्दी में थे, रॉबर्ट मिलीगन, तो उसकी मूर्ति हटाई गई है। ये स्टैट्यू लंदन म्यूजियम के बाहर लगी थी। लंदन म्यूजियम बहुत प्रतिष्ठित म्यूजियम है, उसके बाहर लगी थी। और लंदन के मेयर हैं सादिक खान, तो उन्हीं के आदेश पर ये मूर्ति हटा दी गई। और यूनाइटेड किंगडम में यानी ब्रिटेन में अलग अलग जगहों से ऐसे लोगों की मूर्ति हटाई जा रही है जो, जो स्लेवरी से जुड़े थे, उसके कारोबार से जुड़े थे। एक और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो आपको जानना चाहिए कि भारत को अंग्रेजों का गुलाम बनाने वाले जो रॉबर्ट क्लाइव थे, उनकी मूर्ति के खिलाफ भी अभियान चल रहा है। इंग्लैंड की राजधानी लंदन में ये रॉबर्ट क्लाइव की मूर्ति लगी हुई है, स्टैचू लगी हुई है। उसको हटाने के लिए एक ऑनलाइन पिटीशन ब्रिटेन में चल रहा है, ऑनलाइन सिग्नेचर कर रहे हैं। और वहाँ पर दक्षिणी इंग्लैंड के काउंटी काउंसिल होती है उसको भेजा गया है। और क्लाइव जो है वो भारत समेत दक्षिण पूर्वी एशिया में ब्रिटिश हुकूमत का विस्तार करने वाले शुरुआती लोगों में से थे। ओके, इंडिया में भी जो ब्रिटिश हुकूमत आई थी तो उसमें जो कई लोगों की भूमिका थी ब्रिटिशर्स की, उसमें इसकी भी भूमिका थी इनकी। और ब्रिटिश हुकूमत के दौरान इन देशों में इंडिया सहित लाखों निर्दोष निर्दोष लोगों को हत्या की गई थी, मार डाला गया था, उन पर जुल्म ढाए गए थे। सेवनटीन फिफ्टी सेवन में जो प्लासी का युद्ध हुआ था और 1764 में जो बक्सर की लड़ाई हुई थी उसको जो जीता था ब्रिटिशर्स ने, तो उसमें भी क्लाइव की भूमिका रही थी। और रॉबर्ट क्लाइव को बंगाल प्रेसिडेंसी का पहला गवर्नर भी बनाया गया था। तो लोगों का ये कहना है ब्रिटिशर्स का कि ऐसे में ब्रिटिश राष्ट्रवाद का जश्न मनाने के लिए उनकी मूर्ति लगाना गलत है। ओके, तो एक तरह से इसको पूरा जो ब्रिटेन का जो काला इतिहास है उसको लेकर अब ये माना जा रहा है कि बहुत सारी गलतियां हुई हैं इतिहास में। ओके, अमेरिका से भी बहुत सारी मूर्तियां जो हैं जो दास प्रथा से रिलेटेड थे या दास प्रथा को जो जिन लोगों ने भी समर्थन किया था उन सब की मूर्तियां हटाई जा रही हैं। जैसे उदाहरण के तौर पर बताऊं कि उसमें सिविल वॉर के समय वहाँ पर प्रमुख भूमिका निभाने वाले रॉबर्ट ईली की प्रतिमा भी वहाँ हटाई जाएगी। तो वहाँ के मेयर ने अमेरिका में वर्जीनिया प्रांत के एक राज्य है रिचमंड, तो वहाँ के मेयर ने भी ये फैसला लिया। तो इस तरह से जो चल रहा है पूरा ना ये माहौल, वो आपके एग्जामिनेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं और पसंद आ रहा हो लाइक बटन जोर दबाना। क्वेश्चन होगा, असम में गैस के कुएं में लीकेज के बाद भीषण आग लग गई, तो इसे किस कंपनी के द्वारा संचालित किया जाता था? कल भी मैंने इसके बारे में काफ़ी डिटेल बताया था। ओके, और आज ये डेवलपमेंट है कि वहाँ आग लग गई, भयानक आग लगी। इसका आंसर होगा ऑयल इंडिया लिमिटेड, यानी O I L, oil India limited. ये असम के तिनसुकिया जिले में स्थित है और आपको बता दूं कि डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क से कुछ ही दूरी पर है। तो 27 मई को इस गैस के कुएं में लीकेज हो गया था। उसके बाद लीकेज इतना हेवी था कि ये आसमान में लीकेज जा रहा था, गैस उड़ के जा रहा था बादल से मिलकर, और वो लिक्विड फॉर्म में नीचे गिर रहा था और बहुत नुकसान हुआ था। डॉल्फिन भी मर गई थी, जो वहाँ पर नदी है, ब्रह्मपुत्र नदी है, वहाँ पर। इसके अलावा बहुत सारे पशु पक्षी उन सबको नुकसान हुआ था। लेकिन अब 9 जून को की दोपहर को इसमें आग लग गई, ये डेवलपमेंट है। ओके, और हालांकि इस आग को बचाने के लिए, आग लगने से बचाने के लिए लगातार उसमें पानी डाला जा रहा था और सिंगापुर के स्पेशलिस्ट की टीम भी बुलाई गई थी, लेकिन वो लोग आग को नहीं रोक पाए और आग भयानक हो गई है। उसकी वजह से कई लोग घायल हो गए हैं, कई सारे घर जल गए हैं वहाँ पर।
और हालांकि वहाँ जो आसपास जो लोग रह रहे थे उन सबको गैस लीकेज के समय ही हटा दिया गया था, लेकिन अब लगभग 15 दिन हो गए हैं और स्थिति और बहुत ही ख़राब हो गई है। लोग अपने घरों से भाग रहे हैं, आसपास के कई किलोमीटर दूर जो लोग रह रहे हैं, क्योंकि डर है कि आग जो है वो जंगल होते हुए वहाँ तक भी पहुँच सकती है। इस गैस के कुएं की जो ड्रिलिंग है वो 2006 में हुई थी। 80,000 क्यूबिक मीटर पर डे इससे गैस निकाला जा रहा था। तो एक तरह से डिजास्टर हुआ है और एनडीआरएफ की टीम वहाँ पर इंडियन गवर्नमेंट ने वहाँ भेजी है कि वहाँ पर किसी तरीके से इस आग पर काबू पाया जा सके। आग इतना भयानक है कि बादल, मतलब बादल की तरह आसमान में छा रहे हैं, जो उसका धुआं है वो छा रहा है। तो असम में ये गैस फील्ड है, गैस का कुआं है। आपसे क्वेश्चन है, असम के गवर्नर और चीफ मिनिस्टर दोनों का आप नाम बताइए। ओके, असम के गवर्नर और चीफ मिनिस्टर का नाम कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। अगला क्वेश्चन लेते हैं, किस राज्य ने वंदे उत्कल जननी को राज्य गान का दर्जा दिया? इंपॉर्टेंट है तमाम एग्जामिनेशन के लिए, सब एग्जामिनेशन के लिए। आंसर होगा ओडिशा। ओके, ओडिशा के मंत्रिमंडल ने, कैबिनेट ने ये 7 जून को ये फैसला कर लिया, मंजूरी दे दी गई है। और ये कविता है, गीत है, देशभक्ति गीत है, जो कि 1912 में इसको लिखा था लक्ष्मीकांत महापात्र ने। ओके, तो उस समय अलग प्रांत की लड़ाई चल रही थी, उसके लिए ये गाना लिखा था और अब ये वहाँ का राज्य गान हो गया है। ओके, और राष्ट्रीय गान क्या है आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। आपसे क्वेश्चन है, राष्ट्रीय गान क्या है यानी नेशनल एंथम क्या है और राष्ट्रगीत क्या है, ये दो क्वेश्चन है। ओके, नेशनल सॉन्ग क्या है और नेशनल एंथम क्या है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताना आप लोग। ओके, क्योंकि बहुत सारे लोग कंफ्यूज करते हैं राष्ट्रगीत और राष्ट्रगान में। अगला क्वेश्चन लेते हैं, रेमन मैग्सेसे अवार्ड 2020 किस वजह से रद्द कर दिया गया? आंसर होगा कोविड नाइन्टीन। ओके, देखिए इस अवार्ड का 60 साल का इतिहास है, उसमें तीसरी बार ऐसा हुआ है। इससे पहले 1970 में आर्थिक संकट की वजह से और 1990 में विनाशकारी जो भूकंप आया था वहाँ पर, उसकी वजह से अवार्ड को रद्द किया गया था। तो इस बार कोविड नाइन्टीन की वजह से इसको रद्द किया गया है और इसको एशिया का नोबेल प्राइज़ भी कहा जाता है। ओके, फिलीपींस की राजधानी मनीला में यह दिया जाता है यह अवार्ड, और पिछले साल 2019 में इंडियन जर्नलिस्ट रवीश कुमार को भी ये अवार्ड मिला था। ओके, और किसकी याद में ये अवार्ड दिया जाता है? तो फिलीपींस के पूर्व राष्ट्रपति रेमन मैग्सेसे, तो उन्हीं की याद में हर साल 31 अगस्त को ये दिया जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन लेते हैं, उत्तर कोरिया ने किस देश से अपने सारे संपर्क खत्म करके उसको दुश्मन का दर्जा दे दिया है?
आंसर होगा दक्षिण कोरिया। दक्षिण कोरिया को दुश्मन का दर्जा दे दिया है। तो उत्तर कोरिया यानी नॉर्थ कोरिया, जिसके शासक किम जोंग उन है, तो उसने ये कह दिया है इस देश ने कि हम दक्षिण कोरिया से जुड़े हुए तमाम जो हॉटलाइन थे, कम्युनिकेशन था, उसको उस लाइन को बंद कर रहे हैं और अब दक्षिण कोरिया हमारा दुश्मन देश है। तो रिपोर्ट्स में ये कहा गया है कि कम्युनिकेशन लाइन खत्म करके करने का जो फैसला है नॉर्थ कोरिया के तानाशाह किम जोंग उन और उनकी बहन जो है किम यो जोंग, उनकी मौजूदगी में ये लिया गया है। देखिए, उत्तर और दक्षिण कोरिया के बीच में काफ़ी तनाव चलता था और दो साल पहले ही कम्युनिकेशन लाइन बनाई गई थी। तब दक्षिण कोरिया के राष्ट्रपति मून जे इन और किम जोंग उन यानी उत्तर कोरिया के जो शासक हैं किम जोंग उन, तो उन दोनों के बीच में तीन मीटिंगें हुई थी और इस दौरान उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया जो है दुश्मन से दोस्त देश का दर्जा दे दिया था उन दोनों ने, एक दूसरे को दोस्त फ्रेंडली कंट्री का दर्जा दिया था। और लेकिन अब क्या हुआ है कि अमेरिका और नॉर्थ कोरिया के बीच में बातचीत जो है विफल हो गई है, तब अब वो दक्षिण कोरिया और उत्तर कोरिया के बीच में भी रिश्ते खराब हो गए। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। आईसीसी ने क्रिकेट गेंद चमकाने के लिए लार के इस्तेमाल पर अस्थायी प्रतिबंध लगा दिया, तो इसका उल्लंघन करने पर क्या सजा मिलेगी? इसका आंसर होगा दो बार चेतावनी मिलेगी और फिर विपक्षी टीम जो है यानी जो बल्लेबाजी कर रही है टीम, उसके खाते में पाँच रन जोड़ दिए जाएंगे। ओके, लार के इस्तेमाल पर अस्थायी तौर पर यह रोक लगाई गई है। आ, किसकी किस कमेटी की रिपोर्ट पर लगाई गई है ये अस्थायी बैन लगाया गया है? तो अनिल कुंबले की अध्यक्षता में एक कमेटी थी जिसने सिफारिश की थी, तो उसी के दौरान ये किया गया है। ओके, तो ये जो है नियम बनाया गया है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। उससे पहले आपको बता दूं कि 2020 का current affairs अवेलेबल है अब तक का, PDF देख लेना, डिस्क्रिप्शन में है। और 2019 का भी है टोटल current affairs हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में, और बुक भी है जो हजारों लोगों ने लिया है, अमेजॉन पे मिल रहा है वो बुक। अगला क्वेश्चन लेते हैं। केंद्र सरकार ने मोटर वाहन दस्तावेजों की वैधता तिथि कब तक के लिए बढ़ा दी है? जो मोटर व्हीकल डॉक्यूमेंट्स हैं अलग अलग तरह के, कौन कौन से? तो जैसे फिटनेस, तमाम तरह के परमिट, ड्राइविंग लाइसेंस, रजिस्ट्रेशन, इन सब के डॉक्यूमेंट की जो तिथि या डेट है वो उसकी वैलिडिटी को बढ़ा दिया है। इसका आंसर होगा 30 सितंबर। ओके, तीसरी बार ये बढ़ाया गया है, क्यों? क्योंकि कोविड नाइन्टीन है उसकी वजह से, और क्योंकि उसकी वजह से जो तमाम जो परिवहन के कार्यालय हैं वो सब नहीं खुल पा रहे हैं या वहाँ पर काम बहुत कम हो रहा है, तो इसकी वजह से ये केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने ये फैसला लिया है। तो इसके मंत्री हैं नितिन गडकरी, तो उन्होंने ही ये कहा है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, किस पहले अरब देश ने मंगल ग्रह के लिए अंतरिक्ष अभियान शुरू किया है? आंसर होगा यूएई यानी संयुक्त अरब अमीरात। ओके, देखिए मंगल ग्रह पर 14 जुलाई को ये सैटेलाइट जो है लॉन्च किया जाएगा। कहाँ से? तो जापान के तानेगाशिमा लॉन्च व्हीकल से, वहाँ से इसको लॉन्च किया जाएगा। सैटेलाइट का क्या नाम है? अमल, यानी आशा, अमल नाम है। और इससे मंगल के वातावरण का आकलन किया जाएगा। सैटेलाइट जो है वो मंगल पे जाएगा और वहीं चक्कर काटेगा। और तीन तरह के सेंसर लगे हैं जिसमें मंगल की जो धूल है, इसके अलावा ओजोन है, वो सब उसकी माप की जाएगी। तो यूएई की कैपिटल क्या है? अबू धाबी। ओके, और एक प्रमुख शहर है वहाँ का दुबई। वहाँ प्रेसिडेंट कौन है? खलीफा बिन जैद अल नहान। और प्रधानमंत्री कौन है? मोहम्मद बिन राशिद अल मकतूम। अगला क्वेश्चन लेते हैं, इंडिया इन्फोलाइन फाइनेंस लिमिटेड यानी आईआईएफएल ने अपना ब्रांड एम्बेसडर किससे नियुक्त किया है? आंसर होगा रोहित शर्मा। ओके, रोहित शर्मा को ये ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन लेते हैं, E Y world entrepreneur of the year 2020 का खिताब जीतने वाली भारतीय महिला उद्यमी कौन है? आंसर होगा किरण मजुमदार शॉ। ओके, जो बायोकॉन की कार्यकारी अध्यक्ष है। देखिए जो अवार्ड है वो 41 देशों के 46 उद्यमियों को दिया गया है, 46 एंटरप्रेन्योर को दिया गया है, जिसमें भारत की किरण मजूमदार शॉ का भी नाम है। और आपको बता दूं कि इस पुरस्कार को जीतने वाली पहली भारत की पहली महिला उद्यमी बनी है। इससे पहले ये पुरस्कार कोटक महिंद्रा बैंक के उदय कोटक को 2014 में दिया गया था और 2005 में मिला था इन्फोसिस के एन आर नारायण मूर्ति को। तो दोस्तों ये था इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स, कैसा लगा जरूर बताना। इसका PDF अवेलेबल हो गया है मेरे बगल में, क्लिक कीजिए, डाउनलोड कर लीजिए, वरना लिंक गायब हो जाएगा। या आप इसे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से भी डाउनलोड कर सकते हैं, नीचे आप देख सकते हो वहाँ पर। ओके, और जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया जरूर करना, साथ में बेल आइकन दबाना मत भूलना, नोटिफिकेशन वक्त में मिलता रहेगा।